Hello friends, welcome to Nand Kishore classes. आज हम Coding Decoding का बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करने वाले हैं। बड़े ध्यान से देखिए, If book is coded as 43, हमारे पास बुक को कैसे कोड किया हुआ है 43 से, तो बताइए पेन का कोड क्या होगा। वैसे मैं क्वेश्चन आपके लिए भी छोड़ रहा हूं, अगर आपको इसका आंसर पता है तो आप इसका आंसर कमेंट बॉक्स में लिखिए और कंपेयर करते हैं कि आपका आंसर करेक्ट है या नहीं। और इस वीडियो को देखिएगा क्योंकि इसमें इसका कंसेप्ट क्लियर होगा। ऐसे क्वेश्चंस अक्सर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आते हैं। सबसे पहले देखिए, जब भी इस तरह का क्वेश्चन आए तो आपको क्या करना है, आपको बी ओ के, जैसे मेरे पास यहां तीन लेटर हैं, ओ तो दो बार आ रहा है ना, हमें इसका देखना है कि इंग्लिश अल्फाबेट्स में ये कौन सी पोजीशन पे आता है। जैसे बी अगर आप चेक करेंगे तो ये सेकंड पोजीशन पे आता है, ए के बाद बी सेकंड पोजीशन है। ऐसे ही आप ओ को काउंटिंग कर लीजिए, ओ आएगा फिफ्टींथ नंबर पे। ठीक है, आपको यही सीक्वेंस याद करनी, कैसे, A B C D E F G H I J K L M N O, fifteenth position पे ओ आ रहा है। ये वाला ओ भी ऑब्वियसली फिफ्टींथ पोजीशन पे है। और के कहां पर है, दोबारा चेक करके देख सकते हो, A B C D E F G H I J K, K आ रहा है जी इलेवेंथ पोजीशन पे। अब पहले तो इन सब की पोजीशंस चेक कर लेनी है, बहुत आसान हो जाता है काम। अब हमने देखा कि अगर मैं इनको ऐड करता हूं तो 43 बनता है। तो आपको देखो क्वेश्चन का आइडिया ही हो गया ना कि बुक को कोड 43 कैसे किया हुआ है, सभी लेटर्स की इंडिविजुअल पोजीशंस को ऐड करके जो नंबर बना वही उसका कोड है। अब मेरे को क्या पूछा है, पेन का कोड निकालिए। अब अगर पेन का कोड निकालना है तो फिर सबकी पोजीशंस पता होनी चाहिए। चलो आप बताइए पी की पोजीशन क्या है। ई की तो मुझे पता है, सबको पता है ना, ई तो फिफ्थ पोजीशन पे है। अब पी और एन को हमें काउंट करना पड़ेगा। तो अगर आप गौर से वीडियो देख रहे हैं तो जल्दी से चेक करिए पी कौन सी पोजीशन पे आता है और लिख के बताइए। इसके साथ ही एन भी बताइए कि एन कौन सी पोजीशन पे आता है। चलिए, जिन्होंने लिखना था लिख दिया है, मैं बता देता हूं। पी आएगा सिक्सटींथ पोजीशन पे, चेक करिए आपका ठीक है कि नहीं, और उंगलियों पे काउंटिंग करिए। एन आएगा फोर्टींथ पोजीशन पे, राइट।
चेक कर लीजिए आपका ठीक आया। अब इनको ऐड करिए, देखिए क्या बनता है। इनको ऐड करने से बनेगा 35। That means C option is the correct option. ये क्वेश्चन मुश्किल नहीं है। हाँ, टाइम सेव करना बहुत जरूरी होता है, थोड़ी स्पीड बढ़नी चाहिए। यानी कि ये जो अभी उंगलियों पे काउंट कर रहे हैं, जब थोड़े से क्वेश्चन इस तरह की प्रैक्टिस करोगे तो वो वैसे ही याद होने लग जाते हैं, राइट। कोई एक आधा नंबर याद हो जाता है, <clears throat> जैसे पी याद हो गया सिक्सटींथ है, तो अब एन तो उससे दो पहले ही आता है ना, तो स्टार्टिंग से गिनने की जरूरत नहीं पड़ती। एक्सपीरियंस और प्रैक्टिस के साथ इजीली हो जाते हैं। तो I hope ये कंसेप्ट इस क्वेश्चन का आपको समझ आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिए। Thank you so much.